दोस्तों यहाँ पर आप लोगों का सवाल है कि मुझसे कि दोस्तों आप लोग को जानना है dj के लिए कितने वॉट के स्पीकर इस्तेमाल करते हैं और लाइव के लिए कितने वॉट के speakers को इस्तेमाल किया जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, आपने मेरी ये वाली वीडियो को टच करके ओपन किया है तो मैं जानता हूँ कि आप लोग को जानना है कि यहाँ पे dj में कितने वॉट के speakers यूज़ होते हैं और लाइव में कितने वॉट के speakers यूज़ होते हैं। तो ये सब जानने के लिए आप लोग को वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। दोस्तों यहाँ पर मुझे आप सभी के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करिए। हम लोग एक लाख फैमिली के बहुत ज़्यादा करीब हैं। ये सब आप लोग का ही प्यार है जो कि मुझे इतना ऊपर ले जा रहा है, और वीडियो को लाइक ज़रूर से करिएगा। तो बाकी टाइम ना गवाते हुए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम सूर्यांश और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Technical Solution Desi Tips। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं dj aur Live के wattage बताने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अब कुछ लोग मुझसे कहेंगे कि भाई ये इतने wattage के मैं इस्तेमाल करता हूँ, मैं इतने wattage के इस्तेमाल करता हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही करते हैं, मैं आपको गलत नहीं कहता। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो कंपनी के हिसाब से जो speakers हमारे बनते हैं, हमारे speakers जितने भी आते हैं, चाहे वो दस इंच हो, बारह इंच हो, पंद्रह इंच हो या अठारह इंच हो, ये सब हमारे बनते हैं इनकी फ्रीक्वेंसी के हिसाब से। यानी कि कोई स्पीकर आपका हाई मिड पे काम करता है, कोई आपका मिड लो पे काम करता है, कोई आपका मिड पे काम करता है, कोई आपका लो पे काम करता है। तो ऐसे हमारे मार्केट में speakers आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से इनको जानना रहता है कि कौन सा स्पीकर आपको किस पर्पज़ से कहाँ पे इस्तेमाल करना है। तो इस सब की डिटेल मैं आज की इस वाली वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पर ये स्पीकर के wattage कितने आपको यूज़ करने हैं, कितने wattage के speakers को इस्तेमाल करना है dj aur Live में, इन सब का आंसर आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोग अपने हिसाब से इस्तेमाल करते हैं तो वो भी सही है, कुछ गलत नहीं है। ये मेरा बताया हुआ है कि आप लोग को कितने वॉट के speakers बेस्ट रहेंगे, जिससे आपका प्रोग्राम बहुत ही अच्छा निकलेगा और आपके नाम भी बहुत ज़्यादा बन जाएगा dj में। तो चलिए दोस्तों हम लोग पहले बात करते हैं dj से, क्योंकि दोस्तों चैनल ही हम लोग का dj के ऊपर है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम लोग dj की बात करें तो सबसे पहले मैं आपसे बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग अपने dj में पंद्रह इंच के speakers का इस्तेमाल करते हैं और बारह इंच भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि बारह इंच यूज़ नहीं होता है। तो अगर दोस्तों अगर आप लोग बारह इंच इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये भी आप लोग कर सकते हैं, जिसमें आपको wattage रखनी है अपने स्पीकर की दो सौ वाट। और दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे पंद्रह इंच से हम लोग बात करें दोस्तों यहाँ पे पंद्रह इंच मेनली हर जगह इस्तेमाल होता है, कोई भी बारह इंच में dj नहीं इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे बता दूं कि पंद्रह इंच में आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको हमेशा तीन इंच वॉइस कॉइल वाले speakers का इस्तेमाल करना है। आप लोग अगर तीन इंच से नीचे ही वॉइस कॉइल में पंद्रह इंच स्पीकर लेते हो तो यहाँ पर उसका कोई फ़ायदा नहीं है, जो उसमें दोस्तों आपको साउंड मिलेगी इतनी खास नहीं कुछ मिलेगी। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग तीन इंच से स्टार्ट करते हो तो तीन इंच में मैं आपको wattage बता दूँ, आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर तीन सौ से चार सौ वाट के जो हमारे speakers आते हैं, ये दोस्तों आप लोग dj के लिए बेस्ट तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो, 500 वाट भी जा सकते हो। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोग कुछ लोग मुझसे ये कहेंगे कि भाई कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पे जितना ज़्यादा wattage हो सके उतना ज़्यादा wattage का स्पीकर इस्तेमाल करो dj में। तो जी हाँ, उनका कहना कुछ गलत नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे आपसे एक बात बताना चाहता हूँ कि आप लोगों ने हमेशा यहाँ पे ये चीज़ नोटिस करी होगी कि जब लोग हम जब हम लोग अपनी फ्रीक्वेंसीज़ को बांट देते हैं, यानी कि हाई अलग कर दिया, मिड अलग कर दिया, लो अलग कर दिया, तो दोस्तों यहाँ पर हर फ्रीक्वेंसी अलग-अलग स्पीकर निकाल रहे हैं तो वॉल्यूम उनका ज़्यादा होता है, आवाज़ बढ़ जाती है और जो वॉइस की और जो होल म्यूज़िक की जो क्लियरिटी होती है वो बहुत अच्छी सुनाई पड़ने को मिलती है। इसके बावजूद कि किसी एक इंसान को तीन काम दे दिए गए हैं, वो तीनों काम को बारी-बारी या फिर साथ में किए जा रहा है, तो ऊपर नीचे तीनों में कुछ तो वो ख़राब कर रहा है। तो थोड़ा इसका मतलब आप समझिएगा कि वो इंसान को आप स्पीकर समझिए तो वो आवाज़ को फाड़ देगा ऐसे अगर आप उसे ज़्यादा निकालोगे। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे एक बात बता दूँ, अगर तीन लोग को अलग-अलग तीन काम दिए गए हैं तो वो एक इंसान एक काम को बिल्कुल बेस्ट तरीके से करेगा, यानी कि उसको बेस निकालना है तो बेस निकालेगा, उसको मिड निकालना है तो मिड निकालेगा। तो दोस्तों ऐसे आप लोग, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग समझे होंगे कि मैं क्या कहने की आपको कोशिश कर रहा हूँ। तो जी हाँ, आपको dj में 300 या फिर 350 या फिर 400 या फिर 450 या 500 वाट के speakers का इस्तेमाल करना है। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने जाना कि हमारे जो मैंने dj के बारे में आपको बताया कि हमारे कौन से कितने वाट के speakers आपको इस्तेमाल करने हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आप सभी में से दो लोग हैं जिनके मन में दो तरीके के क्वेश्चन आए होंगे। पहला उनके मन में ये सवाल आया होगा कि जी हाँ, 300 और 400 या फिर 350 वाट के जो speakers होते हैं इनसे वो लोग बेस भी निकाल लेंगे तो उनको बेस लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन कुछ लोग इनमें से ऐसे होंगे जैसे मेरी तरह भी, और ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर यहाँ पे 350 वाट और 400 वाट के speakers तो मिड के लिए डिज़ाइन होते हैं जिनको मालूम है। तो जी हाँ, बिल्कुल आप लोग सही कह रहे हैं। इससे दोस्तों वो लोग ये सोचते हैं कि बेस कैसे निकलेगा। तो जी हाँ, ये आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो मैं पहले उनकी बात करता हूँ जो लोग सोच रहे हैं कि 400 या 500 वाट के स्पीकर से बेस निकलेगा। तो जी हाँ, आप लोग गलत नहीं है, बेस निकलेगा, अच्छा खासा बेस मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों एक 12 इंच के मुकाबले अगर 15 इंच का 300 वाट या 400 वाट का स्पीकर रख दिया जाए तो उससे अच्छा खासा बेस मिल जाता है। ऐसा लगता है अंदर से कि बेस लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों मैंने आपसे बताया कि आप जब फ्रीक्वेंसी को बांट दोगे dj में तो बहुत आसानी होगी। तो एक काम आप लोग कर सकते हैं कि अगर आपका जो बेस निकल रहा है आपके स्पीकर से, दोस्तों यहाँ पे हर कंपनी के speakers अलग-अलग होते हैं, किसी का 300 वाट का ज़्यादा बेस निकालता है, किसी का 300 वाट का कम निकालता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि अगर आप लोग अपनी बेस फ्रीक्वेंसी से सेटिस्फाई हैं 15 इंच की तो बिल्कुल बेस मत लगाइए, आप आराम से 4 स्पीकर बजाइए, 4 टॉप बजाइए, यानी कि अगर 2 बजाना चाहते हैं तो 2 बजा सकते हैं अगर आपको बेस कमी नहीं लग रही है। और ये उनके लिए जो कि बेस लगाना चाहते हैं, तो जी हाँ, आप बिल्कुल बेस लगाइए, यहाँ पे आप भी गलत नहीं है।
बेस अगर आप लोग एक्स्ट्रा ऐड करते हैं तो एक सब वूफर अलग चलेगा आपका, मिड और हाई अलग चलेंगे और क्रॉसओवर लगा के बहुत अच्छी छन के आवाज़ आपको देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों ये बजट के ऊपर भी देखा जाता है कि जिन जो लोग बेस अफोर्ड कर सकते हैं, जो लोग नहीं कर सकते हैं, तो ये उनके लिए भी है। तो यहाँ पे मैं सिर्फ आपसे इतना कहना चाह रहा हूँ, आपको कन्फ्यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप लोग सेटिस्फाई हैं अपने टॉप के बेस से तो यहाँ पर नहीं लगाइए, और अगर नहीं है तो लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर है। मैंने आपको बताया कि dj में कितने वाट के speakers को आप लोग को इस्तेमाल करना ही करना है। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं लाइव की। जी हाँ दोस्तों, चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे live dj सेटअप की। तो यहाँ पे सबसे पहली बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा, यहाँ पे दोस्तों हमारे लाइव प्रोग्राम दो तरीके के होते हैं। मैं आपको ऐसा बताऊँगा कि जो कि बिल्कुल एक्यूरेट होगा। ये वाली वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी कि आप कन्फ्यूजन हो आपके दिमाग में कि कितने वाट के speakers को इस्तेमाल करना है। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे दो तरह के लाइव होते हैं। पहला हमारा लाइव होता है जिसमें आपको आवाज़ को काफ़ी दूर तक पहुंचाना होता है, यानी कि आपको लॉन्ग थ्रो चाहिए होता है। दोस्तों यहाँ पे दूसरा हम लोग का एक ऐसा लाइव होता है जिसमें आपको एक लिमिटेड एरिया दे दिया जाता है, उस एरिया के अंदर आपको dj अपना प्ले करना होता है, जिसमें एक लिमिटेड एरिया में लोग बैठे होते हैं और वहाँ पे आपको धूम मचानी होती है अपने स्पीकर के ज़रिए। और कुछ लोग का यहाँ पे ऐसा लाइव मिलता है कि जिनको दूर तक आवाज़ पहुँचानी है पब्लिक तक के, ताकि वो आप तक के रीच कर सकें। तो यहाँ पे मैं आपसे एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लॉन्ग रेंज के लिए। तो यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा, जो आपके 500 वाट के ऊपर के speakers हैं, इनसे इतना मत एक्सपेक्ट करिए कि ये आपकी आवाज़ बहुत दूर तक फेंक देंगे, ऐसा नहीं होने वाला। दोस्तों ये स्पीकर किस काम आएंगे मैं अभी आपको बताता हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं आपसे पहले बता चुका हूँ कि 500 वाट तक के आप लोग dj में इस्तेमाल करें तो जाहिर सी बात है 500 वाट के ऊपर के स्पीकर लाइव में होंगे। तो मैं आपको यहाँ पर एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आपका कुछ ऐसा है कि स्पीच कोई दे रहा है, वो स्पीच आपको बहुत दूर तक के पब्लिक में पहुंचानी है, तो यहाँ पर 12 इंच का स्पीकर कहीं नहीं गया है। 12 इंच इसमें आप लोग इस्तेमाल करिए। एक बात ध्यान रखिए मेरी, 12 इंच में 300 वाट से ऊपर मत लीजिएगा, पैसा बर्बाद हो जाएगा आपका। ऐसा नहीं कहता कि यह ब्रांड ने बना दिया, कोई गलती कर दी, कोई गलती नहीं करी, ये उनके लिए है जो कि लाइन लेते हैं। लेकिन एक टॉप की बात करें तो 300 वाट से ऊपर का 12 इंच में ना लगाइए, कोई उसका फ़ायदा नहीं है आपको। यहाँ पर आप 200 वाट लगा सकते हो, 2 इंच वॉइस कॉइल वाले। तो इनसे आप लोग एक काम कर सकते हो कि जहाँ पर आपको लॉन्ग थ्रो चाहिए अपने स्पीकर से, तो वहाँ पे आप लॉन्ग थ्रो के लिए इनको इस्तेमाल कर सकते हो। अगर 15 इंच में आपको इस्तेमाल करना है तो 15 इंच में भी आप 300 वाट का स्पीकर इस्तेमाल कर सकते हो यहाँ पे लॉन्ग थ्रो के लिए। तो चलिए दोस्तों हम लोग बात करते हैं जो हम लोग का मेन लाइव होता है, यानी कि जो लाइव प्रोग्राम में जितना लिमिटेड एरिया दिया जाता है कि उसमें आपको आवाज़ फैलानी है। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपसे एक बात बताना चाहूँगा। दोस्तों मैंने dj में आपको बताया कि ज़्यादा वोल्टेज के speakers नहीं इस्तेमाल करने हैं, बेस लगाना है साथ में। इसलिए दोस्तों मैंने बताया क्योंकि दोस्तों यहाँ पर dj होता है कि किसी भी अगर लॉन या फिर ग्राउंड में लगा हुआ है तो यहाँ पर speakers की आवाज़ दूर तक के जानी चाहिए। और इसके बावजूद कि जहाँ पे dj बज रहा है सिर्फ उसी एरिया में आसपास आवाज़ गूंज रही है, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, पूरे में आवाज़ जानी चाहिए। और लाइव की यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे लाइव में आप क्या कर सकते हो कि आपको जैसे कोई भी एरिया दिया हुआ है तो वहाँ पर आप लोग चारों तरफ speakers को स्टैंड में करके या फिर उनके फ्लाइट केस के ऊपर रख के लगा सकते हो। तो जी हाँ, मेरा यही आपको समझाने का मतलब है कि आप लोग dj में या 300 वॉट या 350 या 400 वॉट के इस्तेमाल क्यों करेंगे और लाइव में आप लोग को 600 वॉट से स्टार्टिंग करनी है। मेरी मान के 600 वॉट से स्टार्टिंग करिए, 800 वॉट तक के जाइए। बेस की कमी लगे तो बेस लगाइए, फ्लाइट केस के ऊपर बेस, फिर बेस के ऊपर टॉप। और अगर कमी नहीं लगती, वैसे तो नहीं लगेगी, तो यहाँ पर आप लोग को 600 वॉट के speakers को तैयार करवाना है। कौन सा ब्रांड होगा ये आपके ऊपर है, आपके बजट के ऊपर है। आपको किसी भी लाइव प्रोग्राम में जहाँ पे लिमिटेड एरिया है, चारों तरफ रख सकते हो अपने छः छः सौ वाट के स्पीकर। आपका जो प्रोग्राम है बहुत ही धमाकेदार निकल के आएगा। और यहाँ पे मॉनिटर्स का इस्तेमाल कर सकते हो स्टेज पे। दोस्तों स्पीच पर्पस के लिए कम wattage पे जाइए और यहाँ पे लाइव में अगर लिमिटेड एरिया है तो 600 वाट से स्पीकर स्टार्ट करिए। ये नहीं कहता कि आप लोग 500-400 वाट के जो अभी तक के यूज़ कर रहे थे उन्होंने गलती कर दी, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, ये आपके ऊपर है क्या करना है। लेकिन अगर आपको एक प्रोफेशनली dj प्ले करना है तो 600 वाट से स्टार्ट करिए, ताकि आप लोग लाइव में चारों तरफ उन speakers को लगा के बहुत ही धूम धड़ाका मचा पाओ जहां पे भी लाइव प्रोग्राम हो रहा है। और dj में दोस्तों हम लोग को सिर्फ एक जगह अपने speakers को रखना होता है, यानी कि जहाँ पे हमारा डांस फ्लोर होता है वहीं पे रखना पड़ता है और वहीं पे स्पीकर रहते हैं। अब यहाँ पे लॉन वगैरह में बहुत कम ही होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि आपने चारों तरफ dj बिछा दिया अपना, तो जहाँ मन आए कुछ भी चल रहा है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे लॉन्ग रेंज का कहाँ यूज़ है और शॉर्ट रेंज का कहाँ यूज़ है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वाली वीडियो। मैं बोल बोल के वीडियो काफ़ी लंबी नहीं करना चाहता हूँ, वरना आप लोग बोर हो जाओगे बैठे बैठे। तो बस दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे कि आपको कितने वाट के स्पीकर dj aur Live के लिए इस्तेमाल करने हैं। और दोस्तों अगर आपका क्वेश्चन है कि अपने 15 इंच के टॉप में कितने वाट के speakers लगाएं, यानी कि वो स्पीकर कितने वाट के हिसाब से कैसी आवाज़ देता है, तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जिसका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ आपसे इस वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टाटा।